सब्सक्राइब कीजिए Infotech talks informative technical videos के लिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले।
So welcome back to my channel guys, मैं हूं आपका दोस्त भास्कर वर्मा, लेके आया हूं सीएसएस सीरीज़ की एक और वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टेक्स्ट फॉर्मेटिंग प्रॉपर्टीज़ के बारे में। ठीक है, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग प्रॉपर्टीज़ का यूज़ टेक्स्ट को फॉर्मेट करने के लिए जो है किया जाता है। टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग के अंदर क्या आता है, टेक्स्ट की कलरिंग आती है, उसकी अलाइनमेंट आती है, डेकोरेशन आती है, ट्रांसफॉर्मेशन आती है, स्पेसिंग और शेडो वगैरह के इफेक्ट ऐड करना उसके अंदर आता है। इनमें से कुछ एक प्रॉपर्टीज़ के बारे में आज डिस्कस करेंगे और कुछ एक प्रॉपर्टीज़ के बारे में नेक्स्ट एक दो वीडियोस के अंदर हम डिस्कस करेंगे। तो अभी उठाते हैं हम Text Color और Alignment प्रॉपर्टी। आईडीई पे आ जाते हैं। ठीक है, अपनी फाइल ओपन कर लेते हैं इंडेक्स। अब फॉर्मेटिंग करने के लिए मैं एक पैराग्राफ ले लेता हूँ। ठीक है, इस वेबसाइट से मैं ये पैरा उठा लेता हूँ। ये पैराग्राफ मैंने उठा लिया। ठीक है, इसको यहाँ से हटा देते हैं, इसका अब कोई काम नहीं है। तो मैंने ये एक पैरा ले लिया है, रैप कर लेते हैं इसे, डन। तो ये पैराग्राफ मैंने ले लिया है। ठीक है, सेव कर लेता हूँ इसको, रिफ्रेश करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे ये पैराग्राफ आ गया आपका। ठीक है, अब पहली प्रॉपर्टी है कलरिंग की, इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ब्लैक कलर आया हुआ है टेक्स्ट का, है ना। तो अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर सबसे पहले सिलेक्टर लेते हैं, सीधा इसके अंदर हम क्या करते हैं, कलर, कलर प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। कलर आपको पता है कैसे देना है, आ, सीधा आप स्पेसिफिक नेम यूज़ कर सकते हो। ठीक है, H S L value use कर सकते हो, हेक्साडेसिमल वैल्यू यूज़ कर सकते हो, R G B value use कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने सीधा कलर का स्पेसिफिक नेम दे दिया, कलर रेड। तो इस तरीके से आप कलर ऐड कर सकते हो टेक्स्ट का। ये देखिए कलर हो गया। ठीक है, तो इतना सा था कलर के बारे में, टेक्स्ट का कलर किस तरीके से चेंज किया जाता है। आपने पूरा का पूरा सिलेक्टर ये ले लिया, आपने ये पैराग्राफ करना था। ऐसे अगर कोई H one H two element होता तो आप H one H two element लेके उसको कलर प्रॉपर्टी दे देते। ठीक है, ये हो गया कलर प्रॉपर्टी के बारे में। अब सेकंड आपका जो आता है text alignment के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो text alignment ये आ गया text align. ठीक है, इसके अंदर आप देखोगे टेक्स्ट को किस किस तरीके से अलाइन किया जा सकता है, सेंटर में, लेफ्ट में, जस्टिफाई, राइट और इनहेरिट। ठीक है, तो अलाइनमेंट वैसे होता क्या है, ये आप टेक्स्ट देख रहे हो, इसके अंदर पैराग्राफ है। ठीक है, तो आप देखोगे कि इस वाली साइड जो ये लेफ्ट वाला एरिया है, बिल्कुल टेक्स्ट ना एक दूसरे के बिल्कुल एक सीधी लाइन के अंदर है ना, इसे अलाइनमेंट बोला जाता है। देखोगे यहाँ पे तो text align नहीं है राइट साइड में अगर आप देखोगे तो। ठीक है, उसका रीज़न ये है कि बीच में कुछ जो आपके वर्ड्स हैं उनकी लेंथ ज़्यादा है, कुछ की कम है, कोई छोटे हैं बड़े हैं, अलग अलग लाइन में अलग अलग है। लेकिन अगर आप इसकी अलाइनमेंट चेंज करना चाहते हो तो अभी मैंने आपको बताया text align प्रॉपर्टी का यूज़ करके आप कर सकते हो। किस किस तरीके से कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट तो ये लेफ्ट है, क्योंकि लेफ्ट के अंदर आप देख रहे होगे बिल्कुल अलाइन हो रखा है। अगर आपको यही चीज़ राइट में अलाइन करनी हो तो आप सीधा text align राइट कर देंगे, रिफ्रेश करेंगे देखिए राइट में अलाइन हो गया, लेफ्ट में अलाइन नहीं है। अभी आपका लेफ्ट हो गया, राइट हो गया। अब अगर आप इसे सेंटर करना चाहें तो आप सेंटर कर सकते हो। उसमें क्या होगा कि ये देखिए, ठीक है, ये बिल्कुल सेंटर में अलाइन होगी, दोनों तरफ से इनका जो है सेम रहेगा, जितना बाहर ये है उतना ही बाहर ये है नीचे वाली लाइन से, ठीक है, उससे नीचे वाली लाइन से जितना बाहर ये है उतना ही बाहर ये है, ठीक है, ये सेंटर अलाइनमेंट होती है। इसके अलावा आपका आता है लेफ्ट हो गया, राइट हो गया, सेंटर हो गया, हर तरीके से आपको अलाइन करना है तो ये जस्टिफाई आप करोगे इसमें, ठीक है। ये देखिए जस्टिफाई आपने किया तो क्या हुआ, लेफ्ट में भी पूरी एक सीधी लाइन के अंदर आ गया, राइट में भी पूरी सीधी लाइन के अंदर आ गया, यहाँ पे लाइन खत्म हो गई आपकी, ठीक है। इस तरीके से आप text align प्रॉपर्टी का यूज़ करके आप टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हो। आपकी मर्जी है, आप सेंटर में करना चाहो, लेफ्ट में करना चाहो, राइट में करना चाहो, पूरे पैराग्राफ को अगर आप करना चाहते हो तो जस्टिफाई आएगा, ठीक है। और जस्टिफाई ही अच्छा लगता है, सेंटर बहुत कम जगह पे यूज़ करते हैं हम, लेफ्ट राइट तो बहुत कम यूज़ होता है, ठीक है। जैसे कुछ एक लैंग्वेजेस होती हैं, जैसे आपकी अरेबिक हो गई, उर्दू हो गई, वो क्या होता है राइट टू लेफ्ट उसका लिखने का होता है, तो इन दैट केस आपको ज़रूरत पड़ सकती है कि आप राइट अलाइन करो। अदरवाइज जो नॉर्मल पैराग्राफ या आर्टिकल्स वगैरह आप लिखते हो ना, उसके अंदर इस तरीके से ये जस्टिफाई अलाइनमेंट ही ज़्यादातर चलती है। तो ये था दोस्तों आज का अपना टॉपिक जो था कलर के बारे में और text alignment के बारे में, ठीक है। बचे हुए टॉपिक के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, जैसे डेकोरेशन और शेडो के बारे में, देन स्पेसिंग और ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और उम्मीद रखता हूँ वीडियो देखने के बाद आप प्रैक्टिकली ज़रूर ट्राई करेंगे। मिलते हैं नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.